या देवी सर्वभूतेषु माँ शैलपुत्री रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। ओम दुंग दुर्गाय नमः। आप सभी को Chaitra Navratri के प्रथम दिवस और नौ वर्ष की मंगल शुभकामनाएं। माँ भगवती जगदम्बा की कृपा सदैव आप और आपके समस्त परिवार पर बनी रहे। दोस्तों, आज navratri का पहला दिन है, 9 अप्रैल 2024, और navratri के पहले दिन माता शैलपुत्री की पूजा की जाती है, जो कि माँ दुर्गा का पहला स्वरूप मानी जाती हैं। और आज की वीडियो में आप सुनेंगे Maa Shailputri ki katha. और नवरात्रि के पहले दिन कलश की स्थापना की जाती है, ज्वारे बोए जाते हैं, अखंड दीपक प्रज्वलित किया जाता है। विधि विधान से माँ दुर्गा की पूजा आराधना आज से प्रारंभ हो जाती है। फिर इसके बाद 9 दिनों तक हम पूरे भक्ति भाव से श्रद्धा और समर्पण के साथ माँ दुर्गा की आराधना करते हैं। तो मतलब आज जो navratri का पहला दिन होता है ये बहुत विशेष होता है। बहुत सारी चीज़ें आज के दिन की जाती हैं। पूजा आराधना में कुछ विशेष नियम का पालन किया जाता है। तो navratri के पहले दिन षोडशोपचार पूजा विधि की वीडियो चैनल पर अपलोड है, आप लोग उसे ज़रूर देखिए अगर आपने अब तक उसे नहीं देखा है तो। वैसे आज की वीडियो में भी संक्षिप्त रूप से मैं आपको जानकारी शेयर करने वाली हूँ कि पहले दिन आपको पूजा आराधना किस प्रकार से करनी है। navratri में प्रतिदिन आपको Durga Saptshati की वीडियो भी मिलेगी, मतलब प्रतिदिन की कथा Durga Saptshati की आपको इस चैनल पर सुनाई जाएगी। आप लोग ज़रूर सुना कीजिए। अगर आप स्वयं से पाठ कर रहे हैं Durga Saptshati का, तो Durga Saptshati का पाठ किस प्रकार से आपको करना चाहिए, मतलब विधि क्या होती है संपूर्ण रूप से, इसके लिए भी चैनल पर वीडियो अपलोड है, अगर आप चाहें तो उसे भी देख सकते हैं। और अब सबसे पहले सुनते हैं Maa Shailputri ki katha, उसके बाद जानेंगे कलश स्थापना के शुभ मुहूर्त और पूजा विधि के बारे में। माँ दुर्गा को सर्वप्रथम शैलपुत्री के रूप में पूजा जाता है। हिमालय के यहाँ पुत्री के रूप में जन्म लेने के कारण उनका नामकरण हुआ शैलपुत्री। इनका वाहन वृषभ है, इसलिए यह देवी वृषारूढ़ा के नाम से भी जानी जाती है। इस देवी ने दाएं हाथ में त्रिशूल धारण कर रखा है और बाएं हाथ में कमल सुशोभित है। यही देवी प्रथम दुर्गा है। यही सती के नाम से भी जानी जाती है। और इनकी एक मार्मिक कहानी है। एक बार जब प्रजापति ने यज्ञ किया तो इसमें सारे देवताओं को निमंत्रित किया, भगवान शंकर को नहीं किया। सती यज्ञ में जाने के लिए विकल हो उठी। शंकर जी ने कहा कि सारे देवताओं को निमंत्रित किया गया है, उन्हें नहीं, ऐसे में वहां जाना उचित नहीं है। सती का प्रबल आग्रह देखकर शंकर जी ने उन्हें यज्ञ में जाने की अनुमति दे दी। लेकिन सती जब घर पहुंची तो सिर्फ मां ने ही उन्हें स्नेह दिया और बहनों की बातों में व्यंग्य और उपहास के भाव थे। यहाँ तक कि भगवान शंकर के प्रति भी तिरस्कार का भाव था। दक्ष ने भी उनके प्रति अपमानजनक वचन कहे। इससे सती को बहुत क्लेश पहुंचा। वे अपने पति का यह अपमान सहन न कर सकी और योगाग्नि द्वारा अपने को जलाकर भस्म कर लिया। इस दारुण दुख से व्यथित होकर शंकर भगवान ने उस यज्ञ का विध्वंस करा दिया।
यही सती अगले जन्म में शैलराज हिमालय की पुत्री के रूप में जन्मी और शैलपुत्री कहलाई। पार्वती और हेमवती भी इसी देवी के अन्य नाम हैं। शैलपुत्री का विवाह भी भगवान शंकर से हुआ। शैलपुत्री शिवजी की अर्धांगिनी बनी। इनका महत्व और शक्ति अनंत है। तो प्रेम से बोलिए, माँ शैलपुत्री की जय, भगवती जगदम्बा दुर्गा की जय। बात करेंगे पहले दिन की पूजा विधि के बारे में, लेकिन उससे पहले जानते हैं कि चैत्र मास की प्रतिपदा तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है और कलश की स्थापना करने का शुभ मुहूर्त क्या है। देखिए, इस साल चैत्र मास की शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो रही है 8 अप्रैल को देर रात्रि ग्यारह बजकर पचास मिनट से और समाप्त होगी अगले दिन यानी कि 9 अप्रैल को शाम के समय आठ बजकर तीस मिनट पर। अब बात करें कि कलश की स्थापना हमें कब करनी है, तो देखिए इस बार कलश की स्थापना करने का हमें दो मुहूर्त प्राप्त हो रहा है। पहला है 9 अप्रैल 2024 को सुबह छह बजकर दो मिनट से सुबह दस बजकर सोलह मिनट तक। तो वैसे तो प्रयास करना चाहिए कि हम सुबह जितनी जल्दी हो सके, मतलब सुबह का जो मुहूर्त हमें प्राप्त होता है उसी मुहूर्त में कलश की स्थापना कर लें। अब मान लीजिए कि किसी कारणवश आप इस शुभ मुहूर्त में कलश की स्थापना नहीं कर पाते हैं, तो दूसरा शुभ मुहूर्त होगा अभिजीत मुहूर्त का। ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक ये समय होगा दोपहर का, जिस समय में आप कलश की स्थापना कर सकते हैं। अभिजीत मुहूर्त को बहुत शुभ माना जाता है, इस मुहूर्त में भी कलश की स्थापना की जा सकती है। और अब जानते हैं कि नवरात्रि के पहले दिन किस प्रकार से हमें पूजा आराधना करनी चाहिए। घर में जिस स्थान पर आपको चौकी की स्थापना करनी है उस स्थान को अच्छे से साफ कर लीजिए, गंगा जल का छिड़काव कीजिए। फिर उस स्थान पर आपको एक लकड़ी की चौकी बिछानी है और इसके ऊपर आपको लाल रंग का एक कपड़ा बिछाना है। और अब इसी चौकी पर आपको माँ दुर्गा की स्थापना करनी है। माँ दुर्गा का जो भी विग्रह है उसे उस चौकी पर विराजमान करके उनके दाईं तरफ कलश की स्थापना कर लीजिए और माँ के समक्ष एक शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित कर लीजिए। अब इसके बाद आपको गणपति की स्थापना करनी है तो आप एक पान के पत्ते पर सुपारी से भी गणपति बनाकर स्थापित कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो गणपति की अगर आपके पास कोई भी विग्रह हो, मूर्ति हो, तो आप उसकी भी स्थापना कर सकते हैं। माँ के बाईं तरफ गणपति की स्थापना करना है और दाईं तरफ आपको कलश की स्थापना करना है। अखंड दीपक अगर आप प्रज्वलित करना चाहते हैं शुद्ध घी का, तो वो आप माँ के दाईं तरफ स्थापित करेंगे। और अगर आप तिल तेल का दीपक प्रज्वलित करते हैं, अखंड दीपक तिल तेल का प्रज्वलित कर रहे हैं, तो माँ दुर्गा के बाईं तरफ स्थापित करेंगे। इस बात का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। तो सबसे पहले भगवान गणपति का आवाहन करके उनकी पूजा कर लीजिए। और भगवान गणपति की पूजा आपको धूप, दीप, नैवेद्य, अक्षत पुष्प इत्यादि और भोग लगाकर, मतलब पंचोपचार विधि से आप भगवान गणपति की पूजा कर सकते हैं। लेकिन उनसे प्रार्थना कर लीजिए कि आपकी जो पूजा है नौ दिनों की निर्विघ्न पूर्ण हो जाए। और इसके बाद से आपको कलश की पूजा करना है। अच्छा हाँ, कलश की स्थापना आपको किस प्रकार से करना है, देखिए आपको एक पात्र लेना है, उस पात्र में आपको थोड़ा गंगा जल डालना है, फिर शुद्ध जल से उस पात्र को भर दीजिए। अब इसी पात्र में आपको सिक्का, सुपारी, अक्षत, लौंग, इलायची ये चीज़ें डालनी है और फिर इसके ऊपर पंच पल्लव रखकर पूर्ण पात्र रख दीजिए और इसी के ऊपर नारियल की स्थापना कर दीजिए।
कलश की स्थापना करने से पहले कलश के नीचे आपको थोड़ा सा चावल जरूर रखना है और हाँ, उसी चावल से आप चाहें तो अष्टदल कमल भी बना सकते हैं। और इसी प्रकार से जब आप माँ दुर्गा की मूर्ति या प्रतिमा स्थापित करेंगे तो उन्हें भी आपको चावल का आसन देना है, मतलब थोड़े से चावल माँ दुर्गा की मूर्ति या प्रतिमा के नीचे जरूर रखना है। अब कलश की पूजा पंचोपचार विधि से करने के बाद, जैसे कि धूप, दीप, अक्षत, पुष्प इत्यादि कलश पर अर्पित करने के बाद आपको मन में ध्यान करना है कि सभी देवी देवता इस कलश में विराजित हैं। सभी देवी देवताओं से आपको प्रार्थना करना है कि हे सभी देवी देवता, आप सब इस कलश में विराजित हो ताकि नौ दिन की माँ दुर्गा की जो पूजा है वो मैं संपन्न कर पाऊँ, मेरी पूजा में किसी प्रकार की विघ्न बाधा न आए और इस पूजा का शुभ फल मुझे प्राप्त हो, मेरे परिवार को प्राप्त हो। इस प्रकार से आपको सभी देवी देवताओं से प्रार्थना करके कलश में सभी देवी देवताओं का आवाहन करना है। इसके बाद आपको नौ ग्रहों का ध्यान करना है। आप चाहें तो नौ ग्रह की मूर्ति अगर आपके पास हो, जैसे कि छोटा सा यंत्र मिल जाता है नौ ग्रहों का, अगर आपके पास हो तो वही चौकी पर रखकर उसकी पूजा कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो चावलों की नौ जगह ढेरी बनाकर और इसे ही नौ ग्रह मानकर इनकी पूजा भी पंचोपचार विधि से धूप दीप इत्यादि अर्पित करके कर सकते हैं। और ऐसा भी नहीं कर पाते हैं तो सिर्फ ध्यान कर लीजिए नौ ग्रहों का, जैसे कि सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बृहस्पति, शुक्र, बुध, शनि, राहु, केतु, इस प्रकार से नौ ग्रहों का अपने मन में ध्यान कर लीजिए। और इसके बाद अपने दोनों हाथ जोड़कर प्रार्थना कीजिए कि सभी नौ ग्रह शांत हों ताकि navratri की पूजा निर्विघ्न पूर्ण कर पाऊँ। देखिए, ये बहुत आवश्यक है क्योंकि माँ दुर्गा की पूजा बहुत विशेष होती है। अगर वो निर्विघ्न पूर्ण होती है तभी हमें उसका शुभ फल प्राप्त होता है। अगर बीच में कोई विघ्न बाधा आ जाती है तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं हमारे घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बहुत अधिक है। इसलिए माँ से प्रार्थना की जाती है, सभी देवी देवताओं से प्रार्थना की जाती है कि नौ दिनों की जो ये पूजा है पूरी तरह से निर्विघ्न रूप से हम पूर्ण कर पाएं। तो सबसे प्रार्थना आराधना करने के बाद हम माँ दुर्गा की पूजा करेंगे। माँ दुर्गा का आवाहन कीजिए, विधि विधान से उनकी पूजा कीजिए। देखिए, षोडशोपचार विधि से पूजा किस प्रकार से करना है मैंने पिछली वीडियो में आपसे शेयर किया है, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिए। तो अगर आप षोडशोपचार विधि से माँ की पूजा करते हैं तो आपको शुभ फल बहुत अधिक प्राप्त होता है और बहुत आसान विधि है, मतलब सभी सामग्री आपके पास ही होती है, आप हर चीज़ अर्पित करते हैं, लेकिन बस उसको सही विधि से अगर हम अर्पित करें तो षोडशोपचार विधि उन्हीं सामग्रियों से हो जाती है। तो एक बार उस वीडियो को देखकर और षोडशोपचार विधि से पूजा करने का प्रयास कीजिए। अच्छा, अब जैसे कि आप पूजा माँ दुर्गा की कर लेते हैं तो माँ शैलपुत्री का अपने मन में ध्यान कीजिए। माँ शैलपुत्री का स्वरूप क्या है जिसका आपको ध्यान करना है? देखिए, माँ शैलपुत्री का रंग गौर वर्ण का है। माँ शैलपुत्री बैल पर सवार होती हैं और वे एक हाथ में त्रिशूल तो दूसरे हाथ में कमल का पुष्प धारण करती हैं। चंद्रमा उनके मस्तक की शोभा बढ़ाता है। माँ शैलपुत्री का ध्यान करने से पहले अपने हाथ में पुष्प ले लीजिए और फिर माँ का ध्यान कीजिए। माँ का ध्यान मंत्र है वंदे वांछित लाभाय चंद्रार्धकृत शेखराम वृषारूढ़ाम शूलधराम शैलपुत्रीम यशस्विनीम। माँ का बीज मंत्र है ह्रीम शिवायै नमः, ह्रीम शिवायै नमः, ये माँ का बीज मंत्र है। एक और मंत्र नोट कर लीजिए, ओम देवी शैलपुत्र्यै नमः। और अगला मंत्र है या देवी सर्वभूतेषु Maa Shailputri रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। तो इनमें से किसी भी मंत्र के द्वारा आप माँ शैलपुत्री का ध्यान कर सकते हैं, उच्चारण कर सकते हैं और आप चाहें तो पूजा करते समय 108 बार माँ शैलपुत्री के किसी भी मंत्र का जप कर सकते हैं। विशेष रूप से माँ शैलपुत्री का जो बीज मंत्र होता है ह्रीम शिवाय नमः, इस मंत्र का यथासंभव जप अवश्य करना चाहिए। मतलब 11 बार 21 बार आप इस मंत्र का जप कर लीजिए। फिर इसके बाद से आप जो भी पढ़ना चाहते हैं, चाहे सप्तशती पढ़ रहे हो या फिर नवार्ण मंत्र का जप करते हैं, कोई भी पाठ या कोई भी मंत्र जप कर सकते हैं। माँ शैलपुत्री का आवाहन करके आपको विधि विधान से उनकी पूजा करना है। अक्षत, धूप, दीप, पुष्प इत्यादि सभी चीजें माँ को अर्पित कीजिए। माँ शैलपुत्री को कनेर का पुष्प बहुत प्रिय है। आप चाहें तो सफेद रंग के पुष्प भी माँ को अर्पित कर सकते हैं या फिर लाल और पीले पुष्प भी माँ को बहुत प्रिय हैं। और माँ शैलपुत्री का प्रिय भोग है गाय का घी। तो पहले दिन माँ शैलपुत्री को गाय के घी से आप अभिषेक भी कर सकते हैं। मतलब जब आप माँ दुर्गा का अभिषेक करते हैं तो विशेष रूप से गाय का घी अवश्य अर्पित करें। नवरात्रि के पहले दिन माँ दुर्गा के प्रथम स्वरूप माँ शैलपुत्री को दूध या फिर दूध से बनी हुई वस्तुओं का, दूध से बनी हुई मिठाइयों का भोग अवश्य अर्पित करना चाहिए। इसके अलावा माँ को फलों का भोग अर्पित करें। माँ शैलपुत्री के प्रिय रंग हैं लाल, सफेद और पीले। तो आप इनमें से किसी भी रंग के वस्त्र धारण करके पूजा कर सकते हैं। वैसे नवरात्रि के प्रथम दिवस पर लाल रंग के वस्त्र धारण करके माँ दुर्गा की पूजा सुहागिनी महिलाओं को जरूर करनी चाहिए। और हाँ, कुंवारी कन्याएं अगर मनचाहा जीवन साथी चाहती हैं या फिर योग्य जीवन साथी चाहती हैं तो ऐसे में सफेद रंग के वस्त्र धारण करके माँ शैलपुत्री की आराधना करें। इससे मन चाहे जीवन साथी की कामना पूर्ण हो जाती है। तो विधि विधान से माँ दुर्गा के प्रथम स्वरूप माँ शैलपुत्री की पूजा करके कपूर से उनकी आरती करनी चाहिए। और जिस प्रकार से आप सुबह माँ शैलपुत्री की पूजा करते हैं, उसी प्रकार से शाम के समय भी माता शैलपुत्री की विधि विधान से पूजा कर सकते हैं या फिर मंत्रों का जप कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये है आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपके लिए उपयोगी होगी। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राधे।